नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे YouTube channel KRISHIKA Online Classes में हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। साथियों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं FLN Course 8 सीखने का आकलन की answerkey. साथियों, आप सभी dikshaapp पर ये सभी एफएलएन प्रशिक्षण ले रहे हैं। मैं अपने साथियों से कहना चाहूँगा कि आप समय रहते पहले ही कर लिया कीजिए। आप 31 तारीख का इंतज़ार बिल्कुल भी ना कीजिए, जितना जल्दी हो सके आप ये प्रशिक्षण अपने पूर्ण कर लीजिए। विंटर वेकेशन चल रहा है, आप ये भी ना सोचें कि जब विद्यालय खुलेंगे तब हम करेंगे। आप अगर खाली हैं, घर पर बैठे, तो आप अब आसानी से बहुत अच्छे तरीके से प्रशिक्षण ले सकते हैं। तो आप पूरा अपना टाइम इस प्रशिक्षण को देंगे तो ये आपके बहुत काम आने वाले प्रशिक्षण है, जिसमें ये एक मिशन के तौर पर ये केंद्र सरकार का प्रोग्राम है, तो आप इसमें सहयोग जरूर करेंगे। और यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इससे ये होगा कि आप जब सब्सक्राइब कर लेंगे तो हम जो भी वीडियो आपके लिए डालेंगे तो आपके यूट्यूब पर उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप देख सकेंगे हमारी हर वीडियो बड़ी आसानी से। तो आइए शुरू करते हैं FLN Course 8 सीखने का आकलन की answerkey. पहला प्रश्न है, अभिभावक घर पर बुनियादी साक्षरता को बढ़ावा और प्रोत्साहन सुरक्षित करके दे सकते हैं। इसका सही आंसर है, आप उपयुक्त श्रेणीबद्ध कहानी पुस्तकें, खिलौने और हस्त कौशल वस्तुएं। अगला प्रश्न, बच्चे विविध पृष्ठभूमियों से आते हैं और विभिन्न प्रकार के अवलोकन एक वास्तविक विस्तृत आंकड़ा प्रदान करते हैं जिस पर शिक्षक कर सकता है। इसका सही उत्तर है, बच्चों के साक्षरता और संख्या ज्ञान प्रवीणता स्तर में सुधार लाने के लिए चिंतन और उपयुक्त योजना का विकास। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा रूब्रिक को आकलन, आकलन के साधन के रूप में प्रयोग करने के लिए सही नहीं है? इसका सही उत्तर है, एक शिक्षक के लिए बच्चे को उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण करने का अवसर। अगला प्रश्न, छोटे बच्चों के एफएलएन के लिए सीखने और विकास के अवलोकन और आकलन के लिए निम्नलिखित तकनीक की आवश्यकता होती है। इसका सही उत्तर है विभिन्न उपकरण और आकलन के तरीके, तकनीकें। अगला प्रश्न, बुनियादी साक्षरता और संख्या ज्ञान प्रशिक्षण में शामिल होना चाहिए। जी हाँ, इसका सही उत्तर है प्री स्कूल और सभी प्राथमिक शिक्षकों को। अगला प्रश्न, शिक्षण अधिगम युक्तियों में हास्य और मजा शामिल करने से सीखना बन जाता है। साथियों, इसका सही उत्तर है सरल और बेहतर समझ के साथ प्रेरणादायक। 360 डिग्री रिपोर्ट कार्ड में शामिल होगा। इसका सही उत्तर है एक बच्चे के व्यक्तित्व के सभी पहलू। शिक्षक को सकारात्मक होना चाहिए के लिए, किसके लिए साथियों? प्रत्येक बच्चे के सीखने के लिए। अगला प्रश्न है, आकलन सूचना शिक्षक की एफएलएन पठन सामग्री का निर्णय और नियोजन करने में सहायता करती है। इसका सही उत्तर होगा बच्चों के सीखने को सतर्क अवलोकन के साथ उपयुक्त शिक्षण विधि का प्रयोग करते हुए पढ़ाने और मार्गदर्शन करने के लिए। अगला प्रश्न है, गणित या हस्त कौशल क्षेत्र शिक्षकों को बढ़ावा बच्चों को के बारे में एक अपरिपक्व आकलन प्रदान करेगा। इसका सही उत्तर है संज्ञानात्मक विकास। बुनियादी साक्षरता और संख्या ज्ञान के लिए आकलन सुनिश्चित करने में सहायता करता है। इसका सही उत्तर है सीखने की योग्यताओं और संभाव्य योग्यताओं की प्रारंभिक पहचान। अगला प्रश्न है, आकलन नियोजित, व्यवस्थित और संरक्षित होता है और का अभिन्न अंग होता है। इसका सही उत्तर है पाठचर्या और पाठ्यक्रम। अगला प्रश्न, पढ़ने का बहाना करने के लिए एक गतिविधि है। इसका सही उत्तर है बुनियादी साक्षरता। गतिविधियों में बच्चों की सक्रिय संलग्नता प्राप्त करने के लिए उपयुक्त है। इसका सही उत्तर है 360 डिग्री। यह साथियों, ये उत्तर है, ये रेड होने से रह गया है, लेकिन आप इसका उत्तर जो टिक लगाएंगे वो 360 डिग्री है। बाल केंद्रित समय पर किया गया आकलन बच्चों के स्कूल के लिए तैयार होने और में मदद करेगा। उन्हें स्वस्थ, संज्ञानात्मक और भावात्मक रूप से सक्षम व्यक्ति के रूप में विकसित करने के लिए। अगला प्रश्न है, शिक्षकों को आदर्श साक्षर गणितीय व्यवहार की आवश्यकता होती है। सही उत्तर है गतिविधियों के लिए निर्देश देते समय। अगला प्रश्न है, गणित यह कौशल क्षेत्र में नहीं होता है। इसका सही उत्तर है पेंट और ब्रश।
अगला प्रश्न, हम बुनियादी अवस्था में बच्चों को एफएलएन सीखने के लिए निम्न द्वारा प्रोत्साहित करते हैं। जी हाँ, इसका सही उत्तर है खेल आधारित गतिविधि आधारित ठोस अनुभवों और खिलौने खेल। अगला प्रश्न है, पहेलियों पर काम करना और उन्हें सुलझाना बुनियादी संख्या ज्ञान की गतिविधि है, किंतु यह भी संकेत करती है, इसका सही उत्तर है सूक्ष्म गत्यात्मक योग्यताएँ। साथियों, हमारा पूरा प्रयास रहता है कि आपके लिए अच्छे से अच्छी सुविधा प्रदान की जाए, आपको हेल्प करने के लिए। हमारे कुछ साथियों का कहना था, जो पिछली वीडियो बनाई उसमें वो ढूंढ नहीं पा रहे थे, क्योंकि ये ट्रेनिंग ही इस टाइप से बनाई गई है कि 40 में से 20 प्रश्न आने हैं और कौन से प्रश्न आपके प्रश्नोत्तरी में आएंगे ये किसी को भी नहीं पता होता है। तो आपको खूब ध्यान से पहले तो प्रशिक्षण ही लेना है, और जब आप अच्छे से ध्यान से प्रशिक्षण लेंगे तो शायद आपको प्रश्नोत्तरी की आवश्यकता, answerkey की आवश्यकता भी ना पड़े। तो यदि आप आंसर देखना चाहते हैं आपके कौन से गलत हुए, तो आप इसका प्रयोग करें, और चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। एफएलएन में आकलन का उद्देश्य है बुनियादी अवस्था पर काम करने वाले शिक्षकों को बच्चों के साक्षरता और संख्या ज्ञान के लिए सीखने के तरीके बारे में ठोस सूचना प्रदान करना। अगला प्रश्न, जारी आकलन सूचना के लिए आवश्यक है। इसका सही उत्तर होगा विकासात्मक उपयुक्त एफएलएन कार्यक्रम के नियोजन एवं कार्यान्वयन। अगला प्रश्न है, जब एक बच्चा खिलौनों को एक पंक्ति के पंक्ति में सबसे बड़े से बड़े, बड़े से छोटे की ओर देख रहा हो तो शिक्षक वास्तव में बच्चे की में प्रगति का अवलोकन कर रहा है। इसका सही उत्तर होना चाहिए बुनियादी संख्या ज्ञान के तहत क्रमबद्ध करने का कौशल। अगला प्रश्न है, कक्षा पुस्तकालय यह साक्षरता क्षेत्र में निम्नलिखित नहीं होता है। इसका सही उत्तर है ब्लॉक बिल्डिंग। अगला प्रश्न है, एचपीसी कार्ड घर और स्कूल के बीच एक महत्वपूर्ण कड़ी होगा और उसके साथ नियमित अभिभावक शिक्षक मीटिंग होगी। इसका सही उत्तर है अपने बच्चों की समय की समग्र अभिभावकों परिवारों को सक्रिय सेवा की बनाने के लिए। अगला प्रश्न, परिभाषा से 360 रिपोर्ट है। इसका सही उत्तर होगा समय और बहुआयामी। अगला प्रश्न, बच्चों के अवलोकन और विश्वसनीय सूचना एकत्र करने का तरीका नहीं है। इसका सही उत्तर है साथी शिक्षक से बात करना।
अगला प्रश्न, बुनियादी साक्षरता और संख्या ज्ञान की शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में खिलौना आधारित शिक्षण विधि को एकीकृत करने का अंतिम लक्ष्य है। इसका सही उत्तर है बच्चों की समीक्षात्मक चिंतन, सृजनात्मक सोच, संवाद करने, उच्च श्रेणी की विकासात्मक उपयुक्त पुस्तकों का आनंद लेने, स्वतंत्रतापूर्वक अभिव्यक्त करने और समस्या। साथियों, इस प्रश्न को बहुत ध्यान से देखिएगा, ये बिल्कुल मिलते जुलते इसके ऑप्शन है सारे, इसलिए इसको सही तरीके से इसका आंसर पहचानना होगा मैं। अगला प्रश्न है, एक एचपीसी होलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड के संकेतकों में शामिल है। इसका सही उत्तर है इक्कीसवीं सदी कौशल जैसे कि समीक्षात्मक चिंतन, समस्या समाधान, सृजनामा, सृजनात्मकता, संप्रेषण और सहयोग। अगला प्रश्न, एक बच्चा एक पंक्ति में रखी वस्तुओं को छू और गिन रहा है, शिक्षक बच्चे की में प्रकृति का अवलोकन कर रहा है। इसका सही उत्तर है बुनियादी संख्या ज्ञान। अगला प्रश्न, कक्षा में वह कौन से क्षेत्र होते हैं जहां बच्चों के विकास के विशिष्ट क्षेत्र से संबंधित प्रायोगिक सामग्री मिलती है? इसका सही उत्तर है सीखने के गतिविधि केंद्र। अगला प्रश्न, शिक्षक को द्वितीय भाषा पर बल नहीं देना चाहिए। जी हाँ, इसका सही उत्तर है यदि बच्चा सहज नहीं है। कौन सा पोर्टफोलियो का हिस्सा नहीं है? इसका सही उत्तर होगा कक्षा में उत्तर देना। अगला प्रश्न, खिलौनों और शैक्षणिक खेल सामग्री को विकासात्मक रूप से उपयुक्त, सांस्कृतिक रूप से और उचित होना चाहिए। इसका सही उत्तर है सभी बच्चों की रुचियों से जुड़ा और अपने घर के परिवेश से सुयोजित। अगला प्रश्न, नई शिक्षा नीति 2020 के अनुसार स्कूल आधारित आकलन के लिए सभी बच्चों का प्रगति कार्ड जो अभिभावकों को संप्रेषित किया जाएगा होगा। इसका सही उत्तर है समग्र स्वरूप का। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी एफएलएन गतिविधि नहीं है? यहाँ गलत प्रिंट हो गया है, यहाँ पर आप एफएलएन गतिविधि नहीं है समझेंगे। इसका सही उत्तर है पेंसिल का निर्दिष्ट डिब्बे में रखना। अगला प्रश्न, जब शिक्षक बच्चे से कहानी की पुस्तक का आवरण और पीछे का आवरण दिखाने को कहता है तो शिक्षक में गति का प्रगति का अवलोकन और आकलन कर रहा है। इसका सही उत्तर है बुनियादी साक्षरता। खिलौने वाले टेलीफोन और बोलती पुस्तकें तकनीकी सहायता प्राप्त खिलौने हैं जो काफ़ी हद तक को बढ़ावा देते हैं। किसको बढ़ावा देते हैं? इसका सही उत्तर है भाषा और संप्रेषण कौशलों को।
एफएलएन में शिक्षक बच्चों का सबसे अच्छा काम एकत्रित करता है और उसे फाइल फोल्डर में सीखने के प्रमाण के रूप में रखता है। फोल्डर को कहा जाता है। तो साथियों, फोल्डर को पोर्टफोलियो कहा जाता है। अगला प्रश्न है, बुनियादी और प्रारंभिक स्तर पर आने वाले बच्चों का आयु वर्ग क्या होता है? तो इसका सही उत्तर है तीन से ग्यारह वर्ष। और आज का आखिरी प्रश्न है, किए हुए आकलन को अभिभावकों को संप्रेषित किया जाना आवश्यक है। इसका सही उत्तर है उपरोक्त पूर्व निर्धारित अंतराल पर। तो साथियों, आपको हमारी आज की answerkey कैसी लगी, प्लीज़ इसको शेयर कीजिएगा और अगर आपकी कोई भी क्यूरी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और हमारा चैनल आपके लिए ऐसी महत्वपूर्ण वीडियो बनाता रहेगा और आप तक पहुंचे इसके लिए ज़रूरी है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए नमस्कार।